Everyone welcome to my नई वीडियो। आज हम बात करने वाले मोस्ट टैलेंटेड एक्टर ये है मोहब्बत से अपनी फैंस फॉलोइंग्स गिव करने वाली एक्टर Divyanka Tripathi के बारे में। जानेंगे उनके लाइफ से जुड़ी बहुत सी ऐसी बातें जो आप नहीं जानते। तो ये भी जानेंगे कि दिव्यांका और शरद शरद मल्होत्रा के ब्रेकअप के बारे में और ये भी जानेंगे कि दिव्यांका कभी भी एक्टर नहीं बनना चाहती थी। पर उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन ही भी प्रेस कर ले, क्योंकि मैं ऐसी ही छोट बहुत ही अच्छी अच्छी लाइफ स्टोरीज बनाती रहती हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक्टर नहीं आर्मी ऑफिसर बनना चाहती थी। राइफल शूटिंग में भी काफ़ी इन्होंने मॉडल काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया और गोल्ड मेडल भी जीता है। फिर ऐसा क्या हुआ कि उन्होंने बदला अपने करियर की राह? तो चलिए जानेंगे इस वीडियो में। Divyanka Tripathi आज छोटे पर्दे की जानी मानी एक्टर में है। मैं बनूं तेरी दुल्हन से लेकर ये है मोहब्बतें तक। एक्टर दिव्यांका ने सभी शो हिट टेलीविज़न इंडस्ट्री को दिए हैं। आज दीपिका त्रिपाठी को छोटे पर्दे की टॉप एक्टर भी गिना जाता है, लेकिन आप जानते हैं दिव्यांका कभी एक्टिंग एक्टर बनना ही नहीं चाहती थी, बल्कि अपने सपने को आर्मी ऑफिसर बनने का इस सपने को पूरा करने के लिए दिव्यांका ने एनएससी भी ज्वाइन की थी और उत्तरकाशी माउंट इंस्टीट्यूट में एडमिशन भी लिया था, लेकिन फिर इनकी किस्मत में चकाचौंध से भरी इस ग्लैमर वर्ल्ड में ले आई। दिव्यांका का सपना था कि वो आर्मी में जाए। वाकई इसकी तैयारी उन्होंने काफ़ी पहले शुरू कर दी थी। उन्होंने स्कूल में ही एनसीसी ज्वाइन की थी, तो वो एक उत्तरकाशी माउंट इन इंस्टीट्यूट में भी कोर्स भी किया था। सिर्फ ये यही नहीं, वो राइफल में भी काफ़ी अच्छी माहिर है। उन्होंने गोल्ड मेडल तक जीत लिया था। वह आर्मी ऑफिसर बनने की ऑफिसर बनने की पूरी कोशिश में जुटी थी, लेकिन फिर उनकी ज़िंदगी पूरी तरह बदल गई। बस उनकी एक कॉल ने उनकी पूरी ज़िंदगी बदल दी। उन्हें दिव्यांका को पहली बार भोपाल में ऑडिशन के लिए फ़ोन आया था। हालाँकि तब दिव्यांका ने इस फेक समझा था, क्योंकि इन्हें लगता था कि मुंबई से भला उन्हें कोई फ़ोन ऑडिशन के लिए क्यों करेगा। लेकिन फिर बार बार फ़ोन आते रहे और तो दिव्यांका ने सोचा कि क्यों ना एक बार मुंबई जाके देखना देख ले, और वो मुंबई चली गई। पर उन्हें मुंबई जाना इतना आसान नहीं था। उन्हों उन्हें उससे पहले अपने पेरेंट्स को भी मनाना था। फिर उन्होंने अपने पेरेंट्स को मनाया, अपनी फैमिली को मनाया और तब जाके उनके पेरेंट्स ने उन्हें अलाउ किया और वह पहली बार अपने पिता के साथ मुंबई आई थी, ऑडिशन दिया और सेलेक्ट भी हो गई। किस्मत ये शो था बनूं मैं तेरी दुल्हन। इस शो ने दिव्यांका की किस्मत बदल दी और ये इनकी लाइफ का टर्निंग पॉइंट रहा। इसके बाद इन्हें एक्टर ने कभी पीछे मुड़ के नहीं देखा। वो एक के बाद एक टीवी शो से जुड़ती रही और छोटे पर्दे की टॉप एक्टर बन गई। उनका यह मोहब्बत शो भी काफ़ी ज़्यादा हिट रहा और इससे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी फैंस फॉलोइंग की बबकी। अब जानते हैं उनकी biography के बारे में।
दिव्यांका एक टीवी, इंडियन टीवी एक्टर है। इनका रियल नाम Divyanka Tripathi है, निक नेम दिव्यांका। प्रोफेशन की बात करें तो ये टीवी एक्टर एंड मॉडल है। अब बात करें तो इनकी फ़िज़िकल अपीयरेंस की, फ़िज़िकल अपीयरेंस की बात करें तो इनकी हाइट है 165 सेंटीमीटर यानी कि 5 फीट 4 इंचेस। इनका वेट है अप्रोक्स सिक्सटी के जी। इनकी अब बात करते हैं इनकी पर्सनल डिटेल के बारे में। पर्सनल डिटेल के बारे में बात करें तो इन, इनकी डेट ऑफ बर्थ है 40 दिसंबर 1984 और इस हिसाब से इनकी एज 39 ईयर की है। इनका बर्थ प्लेस है भोपाल, मध्य प्रदेश और इनका होम टाउन भोपाल, मध्य प्रदेश और करेक्ट एड्रेस मुंबई है। नेशनलिटी की बात करें तो ये इंडियन है और रिलीजन से हिंदू धर्म को फॉलो करती हैं। हॉबी की बात करें तो इन्हें ट्रैवलिंग, डांसिंग पसंद है और रिलेशनशिप की बात करें तो रिलेशनशिप की बात करें तो शरद मल्होत्रा को डेट कर रही थी, लेकिन उनका ब्रेकअप हो गया और उसके बाद उन्होंने, उन्होंने 2016 में विवेक दहिया से शादी की और वो अपनी लाइफ में काफ़ी सी खुशी, काफ़ी हैप्पी हैं। अब बात करते हैं उनका ज़ोडिएक साइंस की बात करें तो उनका ज़ोडिएक साइंस सिग्नेचर है। अब बात करते हैं एजुकेशन, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो ग्रेजुएट है और उन्होंने भोपाल कॉलेज में कंप्लीट की थी। बात करते हैं उनकी फैमिली के बारे में, उनके फादर का नाम नरेंद्र Tripathi है एंड मदर का नाम नीलम Tripathi. अब और उनकी एक सिस्टर भी है जिसका नाम प्रियंका Tripathi एंड उनका एक ब्रदर भी जिसका नाम शौर्य Tripathi है। उनके हस्बैंड का नाम दिव्यक विवेक दहिया है। और अब बात करते हैं उनकी लव लाइफ के बारे में। और कब और कहाँ कैसे किससे हो जाए ये कोई नहीं जानता। हम सब की ज़िंदगी में ऐसा कोई ना कोई इंसान आता ही है जिस पर हम दिल हार बैठते हैं। वही अपनी जान से भी से भी ज़्यादा प्यार कब करने लगते हैं यह भी हमें नहीं पता चलता। हमें उनके साथ जीने मरने की कसम खाने लगते हैं, सात जन्म तक साथ निभाने की बात करने लगते हैं, उनके लिए हर वो चीज़ करते हैं जो उन्हें पसंद हो, क्योंकि प्यार होता ही ऐसा ये दुनिया से बगावत करा ही देता है। ऐसे में जिससे हम प्यार करें ज़रूरी तो नहीं वो भी हमें, हमें भी प्यार करता, पर वो ही हमारा प्यार में डूबा हो वह धोखा दे दे तो मौत का एहसास होता है, होते देर नहीं लगती। कोई दुनिया में ऐसे काफ़ी इंसान हैं जिन्हें ये प्यार का सच्चा दर्द, प्यार उनसे अलग हो गया हो, और वहीं कुछ लोग को ज़िंदगी का दूसरा मौका देते हैं और एक बार फिर से प्यार की राह पर चल पड़ते हैं। इसमें कई बड़ी हस्ती भी शामिल इस सबसे होकर गुजरी है। TV industry actor Divyanka Tripathi और एक्टर विवेक दहिया का नाम भी इन्हीं लोगों की लिस्ट में शामिल। Divyanka Tripathi इंडस्ट्री की जानी माने नाम है। इस तरह विवेक भी किसी खास पहचान के मोहताज नहीं। विवेक ने भी दिव्यांका की तरह टीवी की दुनिया में अपनी एक्टिंग की छाप छोड़ दी है। दोनों फिलहाल अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में काफ़ी खुश हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि विवेक से पहले दिव्यांका किसी दूसरे इंसान को प्यार करती थी? जी हाँ, आपने सही सुना। जी टीवी के शो बनूं मैं तेरी दुल्हन से अपने करियर की शुरुआत करने वाली दिव्यांका इस शो के को का शरद मल्होत्रा को दिल दे बैठी थी।
Divyanka और शरद ने करीबी आठ साल तक एक दूसरे को डेट दिव्यांका और शरद की जोड़ी को दर्शक खूब पसंद किया करते थे। उनके प्यार की चर्चा होती थी। सभी को ये लगता था कि ही ये जल्दी दोनों प्यार के बंधन में बन जाएँगे, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। इनके रिश्ते को किसी की नज़र लग गई। आठ साल के रिलेशन के बाद ये पंद्रह, दो हज़ार पंद्रह में दिव्यांका और शरद के रिश्ते अलग हो गए और उनका ब्रेकअप हो गया। दोनों अलग होने के बाद ये बात सामने आई थी कि शरद दिव्यांका को धोखा दे रहा था। शरद से ब्रेकअप के बाद दिव्यांका पूरी तरह से टूट गई थी। टूट चुकी थी दिव्यांका ने दिल टूटने के बाद कभी ये नहीं सोचा था कि वो दोबारा प्यार करेंगी, लेकिन उन्हें क्या पता था कि उनके किस्मत में भगवान ने विवेक को लिखा है। कि शरद से ब्रेकअप का दर्द झेलने के बाद दिव्यांका ने शो यह मोहब्बतें में काम किया और इस शो के सेट पर दिव्यांका की मुलाकात विवेक दहिया से हुई, क्योंकि दिव्यांका का दिल टूटने के बाद वो बाद बीच बीच में एक्टिंग छोड़ के बाहर चली जाती थी और बहुत रोया करती थी, पर इस बीच विवेक ने उन्हें संभाला। इस शो के दौरान विवेक और दिव्यांका के बीच गहरी दोस्ती हो गई। वो दिव्यांका की दोस्ती ही थी जिसे दिव्यांका को शरद की याद से बाहर निकाला था। वैसे दोनों की दोस्ती अपने आप ही नहीं हुई थी। दोनों भले ही एक सीरियल में काम कर रहे थे, लेकिन उन्हें भगवान ने मिलाया था और जिससे उन्हें मिलवाया सीरियल के ही एक एक्टर ने दिव्यांका और विवेक के एक दूसरे से जान पहचान कराई थी। इसके बाद मुलाकात का सिलसिला चल चल पड़ा और दोनों कब एक दूसरे को दिल बैठे उन्हें भी नहीं। दिव्यांका और विवेक अब रिलेशनशिप में आए तो उन्होंने अपने प्यार को दुनिया की नज़रों से बचा कर रखा कि पूरी कोशिश की। दोनों अपने रिश्ते पर बात करने से बचते थे। उन्होंने हमेशा चुप्पी साध रखी थी। अपने रिश्ते के बारे में बात करते हुए एक बार दीपेंका ने कहा था कि हम नहीं चाहते कि डेटिंग रिलेशनशिप में हमारा समय बर्बाद हो, हम सीधे शादी करना चाहते। इतने ही दीपेंका ने यह भी कहा कि हम दोनों पार्टी में भी जाना पसंद नहीं करते, शायद इस वजह से हम दोनों में अच्छी बॉन्ड शेयर किया जाता है। फ़िलहाल में दिव्यांका और विवेक अपनी बहुत अच्छी खुशहाल ज़िंदगी में बहुत खुश है। भगवान से हम यही दुआ करते हैं कि उन दोनों की जोड़ी हमेशा अच्छी रहे और वो हमेशा अपनी लाइफ में आगे बढ़ते रहे और खुश रहे। छोटी सी लाइफ स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। Thank you for watching this video. Everyone welcome.